राश्प्रवादी आंकर राश्प्रवादी कॉंग्रेस पार्टी अल्पसंख्यक विभाग नाकपु शहर की और से शहर पददिकारी को लेकर अड़ावा बैठक कारिकरम रवी भवन में राश्प्रवादी कॉंग्रेस पार्टी अल्पसंख्यक विभाग के प्रदेश अद इस कारिक्रम में प्रमुकतिती राकमपा शहर अद्यक्ष दुनेश्वर पेठे व जला परिश्य सदस्य सलील देश्मुक नाकपु निरिक्षक मनोश शेक आद्यू पस्तित थे वह इस कारिक्रम का आयोजन राश्ववादी कॉंग्रेस पार्टी अलपसंख्यक विभाग ना अड़वा बैटा का कारिक्रम मिटिंग के माध्यम से लिया गया जिसकी अद्यक्षता हमारे महराष्ट प्रदेश अलपसंख्यक विभाग के अद्यक्ष मानिय जावेद अभीप साहब ने की है और इस कारिक्रम में प्रमुक अतीती के रूप में हमारे नाकपूर शहर के निरिक्षेक मुनाच भाई शेक अमारे पाशा भाई और असंगटीत आगाडी के जो शहर अद्यक्ष है जाकिर भाई शेक और जोपलबटी मोर्चे के अद्यक्ष बंटी अलग जेंडर ये इनके प्रमुक उपस्तिती में आज ये आड़वा बैटक ली गई है और हमारे प्रदेश अद्यक साब ने नाकपूर शेहर के अंदर अलपसंक्यक के समुदाय को लेकर के अलपसंक्यक समाज को लेकर के किस इसाब से किस तरीके से हमने परशासन में अपने नाकपूर शेहर में काम करना चाहिए और प्रभागों के अंदर जो हमारे मुस्लिम समाज की सी जो यहां पर निवासी नागपूर शहर में जो रहनागरिक रहते हैं तो उनके जो समस्याओं का समधान, हम परशासन द्वारा कैसा निकाला जाए और उसको किस तरीके से हम परशासन में हल करें, तो उसको लेकर के एक हमारे प्रदेश अद्दिख साहब ने एक मार्ग है कि आप आपने अपने प्रभागों में अपने अपने कामों पर ध्यान दे और संगटन को मजबूत करें तो इसी तरीके से आज यहां पर नाकपुर रभी भवन में हमने अड़वा बेटक का कारेकरव आयोजीत किया है इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विनम्र देता कि अलप संक्या समाज की दशा और दिशा यह क्या है यह सरकार के बनाए हुए आयोग ने अपनी रिपोर्ट पेश करके बता दिया है तो एक दबे कुछले समाज को मुक्यधारा में लाने के लिए उसको आरक्षन मिलना चाहिए यह तो हमारी मांग है और मुझे खुशी इ कर दो बेलॉड करते हैं उस पर टी की बहुता है कि यह समाज को और मिलना चाहिए।न दो दो का हमारी सरकारती कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस की उस वक्त ये निरने लिया गया केबिनेट का मंत्री मंडल का के मुस्लिम को आरक्षन पांच परसंड लागू किया जाए लेकिन इतिफाक से वह सिस्टम बदला और सरकार बदली तो सरकार बदलने के बाद में भ लेकिन फिर जब हमारी सरकार थी तो उसके अंदर में भारतिये जंता परिटी ने कहीं तो भी रोडा अटका के सरकार को गलत असमविदानिक तरीके से कबजा करने का काम किया और आज ये जो सरकार बेटी है इसकी मानसिक्ता में बिलकुल नहीं है कि मुस्लिम को आरक्षन म नहीं तब तक समाज को आरक्षन मिलेगा नहीं हमारी भूमी का है नागपुर से BCN न्यूस के लिए अभिशेक पांग से की रिपोर्ट